तो चलो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को देखो, एक बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है और इसको हम लोग करते हैं। कहता है mass density of a spherical galaxy. ध्यान देखना, spherical galaxy है। गैलेक्सी क्या होता है मेरे भाई? ये छोटे छोटे पार्टिकल, ये सारी, ये पूरा एक गैलेक्सी है। जो बड़ा वाला बाउंड्री दिखा रहा हूँ, ये ये एक पूरा गैलेक्सी है, ये अपना गैलेक्सी है, ठीक है। खतरनाक वर्ड है भाई गैलेक्सी। कहता है mass density of galaxy vary K over R, मतलब ये जो मास है गैलेक्सी का यूनिफॉर्म थोड़ी है, नॉन यूनिफॉर्म मास डिस्ट्रीब्यूशन है, और वो वेरी कर रहा है कितना, K over R, larger range R from the centre, ठीक है। अब इसी रीजन में एक खतरनाक स्टार आ गया, ठीक है, एक प्यारा सा स्टार आ गया क्यूट से, तो small star in orbit R, और ये जो ऑर्बिट आर है उसमें एक ये छोटा सा प्यारा सा स्टार चक्कर लगाने लगा, ठीक है। ध्यान रखना, मास नॉन यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूट है। The period of revolution of T, तो period of revolution of T और आर में क्या रिलेशन होगा? अब भाई ये चक्कर लगा रहा है, इसका कुछ टाइम पीरियड होगा, एक जगह एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक आने में कुछ तो टाइम लगेगा, तो उसका टाइम पीरियड जो है, उसका टाइम पीरियड जो है वो टी है, तो उसका टाइम पीरियड टी है, तो बेसिकली टी और आर में क्या रिलेशन है? तो देखो अगर चक्कर लगा रहा है तो भाई सेंटर की तरफ कुछ तो फोर्स आएगा सेंट्रीपिटल, तो ये सेंट्रीपिटल फोर्स ही कहाँ से मिलेगा? ग्रेविटेशनल फोर्स। और ग्रेविटेशनल फोर्स कहाँ से मिलेगा? ये पूरा इस रीजन में ध्यान देना, ये जो हरी भरी हरियाली रीजन है, तो इस रीजन में जो मास डिस्ट्रीब्यूट है, समझ रहे ना, वो मास, उस सारे मास को मैं सेंटर पे मास मान सकता हूँ, और इस रीजन में गैलेक्सी का मास कैपिटल एम है, और वो पूरा मास मैं सेंटर पे मान सकता हूँ। तो अगर मैं उस पूरे मास को मैं सेंटर पर मान लिया प्यारे बच्चों, तो सेंटर पर ये पूरा का पूरा मास कैपिटल एम है, और जो स्टार चक्कर लगा रहा है उसका मास स्मॉल एम है, और वो भी वेलोसिटी से चक्कर लगा रहा है, उसका टाइम पीरियड टी हमें निकालना है। तो सिंपल सी बात है भाई, बहुत सिंपल इक्वेशन है। सर्कल में चक्कर लगा रहा है, सर्कुलर मोशन का कॉन्सेप्ट सबको आता है कि ये सेंटर की तरफ गया सेंट्रीपिटल फोर्स, तो सेंट्रीपिटल फोर्स कोई नया फोर्स थोड़ी है, gravitation ही तो प्रोवाइड करेगा सेंट्रीपिटल। तो एम आर ओमेगा स्क्वायर की value G mass of the material, मतलब गैलेक्सी इन आर रीजन, जो कि पॉइंट पॉइंट पे फोकस होगा, और भाई एस्पीयर को पॉइंट बना सकते हो एम और ओवर आर का स्क्वायर, ठीक है। तो एम ने एम को काट दिया। R omega is equal to होता है टू पाई टी का होल स्क्वायर। ध्यान रखना एम अननोन है, कैपिटल एम जो है यहाँ पर कैपिटल एम अननोन वेरिएबल है, हमको नहीं पता वो क्या है मेरे प्यारे बच्चों। तो यहाँ से आ जाएगा r is equal to four pi square is equal to T square is equal to G M over R का स्क्वायर। तो यहाँ से जो कैपिटल जो टाइम पीरियड टी का स्क्वायर जो आ गया वो टी का स्क्वायर आ जाएगा four pi square R square, four pi R, R की पावर क्यू आ जाएगा ना, फोर पाई स्क्वायर आर की पावर क्यू और डिवाइड कर दूं जी एम से। तो अब हमारा फाइनली ये टारगेट होगा बच्चों जी एम निकालना। अगर मैं जी एम निकाल लूँगा, जी, अ, नहीं जी तो पता है, एम निकाल लो, कैपिटल मास निकाल लो। कैपिटल मास क्या है, इस पूरे गैलेक्सी का मास, इसका मास, इसका मास क्या है, ठीक है। चलो तो इसका मास निकालने के लिए अब मैं क्या करता हूँ, आर रीजन में जो मास डिस्ट्रीब्यूट है उसको निकालने के लिए मैं यहाँ से स्मॉल आर डिस्टेंस पे जाता हूँ सेंटर से और एक छोटा सा डिफरेंशियल एलिमेंट लेता हूँ प्यारे बच्चों, जिसका जो थिकनेस है वो डी एक्स डी आर आ जाएगा, जिसका थिकनेस डी आर आ जाएगा और ये रेडियस आर है और लिमिट जाएगा r is equal to zero to r is equal to capital R तक मुझे मास चाहिए। तो इस छोटे से डिफरेंशियल एलिमेंट का मास निकाल लो और उसके बाद इंटीग्रेट कर दो, लिमिट लगा के जीरो टू आर, प्रॉब्लम हो जाएगा। तो इस डिफरेंशियल सेल में जो मास आएगा, mass is equal to volume, volume multiplied by density. तो वॉल्यूम कैसे लिखते हैं डिफरेंशियल सेल का, तो फोर पाई आर स्क्वायर और इसकी थिकनेस डी आर और density rho, density as a function of R दिया हुआ है, density as a function of R vary कर रहा है के अपान आर से। तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ four pi R square D R और ये आ जाएगा के अपान आर। तो एक आर ने एक आर को खा गया, तो ये आ जाएगा four pi K R D R, that is basically D M. तो ये क्या है भाई, ये अपना डी एम है, ठीक है ना, ये छोटा सा मास है। तो हम लोगों को तो पूरा मास चाहिए ना, तो लिमिट लगा के इंटीग्रेट कर देते हैं। जब आर जीरो था तो मास जीरो था, तो जब आर कैपिटल आर हुआ तो मास कैपिटल एम हुआ। तो यहाँ से देखोगे तो मास कैपिटल एम की जो वैल्यू है वो four pi K R square R square by two integrate हो गया और ये जीरो टू कैपिटल आर। तो इसका मतलब फोर पाई के और ये आ जाएगा capital R square by two, तो ये आ जाएगा टू फाइनली। तो फाइनली जो है भाई टू पाई K R square that is the capital mass. तो two pi K square that is capital mass. ये भाई साहब कैपिटल मास है, इसको उठा के ऊपर वाले इक्वेशन में रख दोगे तो क्या दिखेगा, देखो ऊपर था टी स्क्वायर की वैल्यू, एक भी छूटना नहीं चाहिए, टी स्क्वायर की value four pi square, four pi का स्क्वायर और आर की power cube divided by G M था यार। तो इसका मतलब ये हुआ कि फोर पाई स्क्वायर आर की पावर क्यू और जी एम की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो two pi K upon R square. तो इसका मतलब ये हुआ कि ये आर स्क्वायर ने आर को ख़त्म कर दिया, तो फाइनली आर स्क्वायर आ गया, तो जी एम आर की पावर क्यू। तो हमें निकालना है टी स्क्वायर किसके प्रोपोर्शनल है, देखो टी स्क्वायर किसके प्रोपोर्शनल, तो इधर बचा टी स्क्वायर अपन आर, इधर कोपचे में ले लेता हूँ, T square upon R is equal to four pi square over two pi K capital G, और ये पूरे के पूरे मिल के ये सारे एक साथ गैंग बना के कांस्टेंट बन गए, ठीक है। तो T square proportional to capital R मैं बड़े प्यार से लिख सकता हूँ, ठीक है ना। तो ये जो प्यारा सा एक्सप्रेशन है यही हमें चाहिए था मेरे प्यारे बच्चों। तो T square proportional to R, D option सही है। तो आई होप आपकी बहुत मज़ा आया होगा, और इस मज़ा आया है तो मेरे चैनल के साथ बने रहो। Thanks for watching this video.